नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि बेस्टोजाइम कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है बेस्टोजाइम कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और बेस्टोजाइम कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि बेस्टोजाइम कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में बेस्टो जाइम कैपसूल को लेना रेकमेंडेर नहीं होता है। बेस्टो जाइम कैपसूल के अंदर सिंथेटिक डाइजेस्टिव इंजाइम मौझूद होते हैं। Digestive Enzyme हमारे शरीर में भोजन को पचाने के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं। हमारा शरीर भोजन को अच्छी तरह से पचाने के लिए Amylage और Lipage जैसे Digestive Enzyme उत्पन करता है। परन्तु जब किसी कारणवर्ष हमारा शरीर परियाप्त मात्रा में Digestive Enzyme नहीं बना पाता है, तब डॉक्तर कैपसूल की फोरम में Synthetic Digestive Enzyme लेने की सलाह दे सकता है। BASTOGYME कैपसूल शरीर के पाचन तंतर को मजबूत बनाता है, और कार्गोहाइडरिट, फैट और प्रोटीन को शरीर में अच्छी तरह से पचाने में मदद करता है। इसके अलावा بेस्टोजाइम कैपसूल ढूग को भी बढ़ाने में मदद करता है और जिन व्यक्तियों को तेक भरा-भरा हुआ महसूस होता है, उन व्यक्तियों के लिए भी बेस्टोजाइम कैपसूल बहुत ही फायदेमन होता है. बेस्टो जाइम कैपसूल का उप्योग पेंक्रियाज के रोगों में, कई प्रकार के पेट के रोगों में, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, भूख पढ़ाने के लिए और जिन व्यक्तियों को सीने में जलन रहने की समस्या रहती हैं। उन व्यक्तियों को भी डॉक्टर बेस्टो जाइम कैपसूल को लेने की सलाह दे सकते हैं। को बढ़ाने में मदद कर सकता है लेकिन बेस्टो जाइम कैपसूल सीधे तौर पर वजन को नहीं बढ़ाता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो खृपया वीडियो को लाइक करना नह भूलें अब हम डिसकस करेंगे कि बेस्टो जाइम कैपसूल को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है बेस्टो जाइम कैपसूल को खाना खाने के तुरंत बाद लेना रेकमेंडेड होता है आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर बेस्टो जाइम कैपसूल को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं बेस्टोजाइम कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना बेस्टोजाइम कैपसूल को नहीं लेना चाहिए अब हम दिसकस करेंगे की बेस्टोजाइम कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं वैसे त सामाने साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, त्वचा पर रैशिस, दस्त और कब्स की समस्या हो सकती हैं, अब हम डिसकस करेंगे कि बेस्टो जाइम कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में बेस्टो जाइम कैपसूल को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है, ज्यादा खुराक में बेस्टो जाइम कैपसूल को लेने से गंभीर स्वास्थय समबंधित समस्याय हो सकती है, इसलिए बेस्टो जाइम कैपसूल को आपके डॉक्टर द्वारा बताई, गई खुराक मे लेना चाहिए लिवर और किड्नी की कोई बीमारी होने पर बेस्टो जाइम कैपसूल की खुराग घटानी पड़ सकती है इसलिए लिवर और किड्नी की कोई बीमारी होने पर इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए अगर किसी व्यक्ति को बेस्टो जाइम कैपसूल या इसके किसी भी ingredient से allergy है, तो ऐसे व्यक्तियों को बेस्टोजाइम कैपसूल का सेवन नहीं करना चाहिए, और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए, अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं बेस्टोजाइम कैपसू का सेवन करना रेक में डेड नहीं है, और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर बेस्टोजाइम कैपसूल को लेने की सलाह तभी देते हैं, जब बेस्टोजाइम कैपसूल का देना बहुत ही जरूरी हो, इसलिए pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को बेस्टोजाइम कैपसूल को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीimme को लाइक कर देना चैनल को सबसक्राइब कर लेना और अगर आपका बेस्टोजाइम कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है त तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं.